नमस्कार जी, मैं मंजू। आज का जो मैं वीडियो बनाने जा रही हूँ, ये मैं किसी कोई स्पेशल प्लांट्स पे बात नहीं करने वाली हूँ कि अलग अलग प्लांट्स मैं उन पे बोलूँ। तो आज आ, मैं जो वीडियो बनाने जा रही हूँ ये मैं अपनी जो खुशी आ, आ, मेरी वो मैं आपसे आप सबके साथ शेयर करना चाहती हूँ और आ, जिस कारण मुझे ये खुशी मिली उनके लिए उनको मैं ये वीडियो बना के इस जुगाड़ू गार्डन के साथ वीडियो बना के उनका स्पेशल thanks करना चाहती हूँ। तो सन 2021 में जो मेरे लिए और मेरे चैनल के लिए एक बड़ी ही खुशी की बात थी और वैसे इस बात को हुए कई महीने हो गए हैं, बीत गए हैं तो मैं इसलिए लेट होगी क्योंकि मैंने बोला ना कि मैं जिनका thanks करना चाहती हूँ तो मैं वीडियो बना के thanks करना चाहती थी। तो वैसे अगर मैं चाहती तो कमेंट करके एक उनको thanks करना कर सकती थी, बट वो मुझे अच्छा नहीं लगा और मैं लंबे टाइम से सोच रही थी कि मैं अपने इस जुगाड़ू गार्डन के साथ उनका thanks करूँगी और आप सबके साथ भी अपनी जो खुशी मैं शेयर करूँगी। तो The Lallantop एक जो बहुत ही फेमस और पॉपुलर हिंदी चैनल है जो कि न्यूज़ और अलग अलग सब्जेक्ट जो कवर करते हैं। तो मुझे बहुत ही अच्छा लगा जब मेरे ऑर्गेनिक गार्डनिंग चैनल के बारे में The Lallantop Social List में बताया गया। तो ये मेरे लिए एक बहुत ही बड़ी अचीवमेंट थी और बहुत ही खुशी की बात थी और ये किसी बहुत बड़े अवार्ड से कम नहीं है। तो मैं ये कहना चाहती हूँ कि अगर हम कोई अपनी हैबिट को फॉलो करते हैं, जैसे कि मुझे गार्डनिंग का मेरी आदत ही बन गई है, मैं ये काम करना पसंद करती हूँ, तो ये किसी अवार्ड या प्रशंसा के लिए हम नहीं करते हैं कि हमें कुछ ऐसे मिले तो उसके लिए हम करते हैं, क्योंकि ये हमारी आदत में शामिल है, इसलिए हम करते हैं। बट अगर कोई आपके काम को जो है हाईलाइट करता है तो आप ये सोचते हैं फिर कि आपकी जो मेहनत है वो सफल होगी। तो वो जो इस तरह से होने से आपकी जो मेहनत है वो सफल हो जाती है। तो इसी तरह से सन 2020 में तो वर्ल्ड एनवायरनमेंट डे पे न्यूज़ 18 ने इंडिया के पाँच यूट्यूबर जो गार्डनिंग के चैनल है, मैं उनकी बात कर रही हूँ। तो वर्ल्ड एनवायरनमेंट डे पे उन पाँच चैनल को चुना था, उनके बारे में लिखा था। तो उस, उन पाँच में से एक मेरा भी चैनल, छोटा सा मेरा भी चैनल था। तो उस टाइम भी वो मेरे लिए बहुत बड़ी अचीवमेंट थी और आगे तक हमेशा ही ये रहेगी और उस टाइम मैं बहुत खुश थी। आज भी मैं इसके लिए बहुत खुश होती हूँ। तब भी मैंने वीडियो बना के ये चीज़ आपके साथ शेयर की थी और न्यूज़ एटीन का thanks किया था। तो मैं ये चीज़ जानती हूँ कि आजकल जैसे मेरे चैनल पे बहुत अच्छे व्यूज़ नहीं आते हैं तो इसका ये भी कारण हो सकता है कि मैं ऑर्गेनिक गार्डनिंग ही करती हूँ। केमिकल फर्टिलाइज़र का मैं कभी भी इस्तेमाल नहीं करती हूँ और जो ऑर्गेनिक गार्डनिंग करना तो बहुत ही आसान है, बट हर कोई नहीं कर पाता है। तो मेरे बहुत सारे भाई बहन जो है केमिकल फर्टिलाइज़र का ही इस्तेमाल करना पसंद करते हैं। जहाँ फिर दूसरा कारण ये भी होता है कि जो मेरे भाई बहन लाइव आते हैं जहाँ फिर वीडियोस में अपने फेस दिखाते हैं, उनके वीडियोस ज़्यादा चलते हैं, तो ये चीज़ भी है। तो जब मैंने अपना चैनल खोला था तो मैंने ये चीज़ शेयर की थी कि आ, सबसे पहले मुझे मेरी फैमिली है, जो मेरी फैमिली खुश रहे, जब बाद में टाइम जो बचता है तो अपनी सुविधा अनुसार फिर मैं वो गार्डनिंग में देती हूँ। तो लाइव आना, फेस दिखाना, इन सब के लिए मेरे पास सच में बताऊँ तो बिल्कुल भी टाइम नहीं होता है। बस जैसे भी टाइम मुझे मिलता है तो मैं ये जो काम गार्डनिंग का करना पसंद करती हूँ। एक बात और है, तो मैं जो है जुगाड़ू गार्डनिंग करना पसंद करती हूँ। इन चीज़ों का ध्यान रखती हूँ जो घर में वेस्ट मटेरियल मिलता है, या फिर पानी का भी मैं बहुत कम इस्तेमाल करना पसंद करती हूँ। कैसे पानी देती हूँ ये भी मैंने शेयर किया हुआ है। तो ये जो मेरा गार्डन तैयार है ये बहुत ही कम खर्चे में मैंने तैयार किया है। तो मैं घर पर ही जो सीड्स तैयार करना पसंद करती हूँ और उन्हीं से ही खुद मैं नर्सरी तैयार करती हूँ। मैंने टाइम टाइम पर आपके साथ वीडियोज़ शेयर किए हुए हैं और उन्हीं से ये सब जितने भी गार्डन में आप मेरे प्लांट्स देख रहे हैं सब मेरे हाथों से ये जो मैंने पौध तैयार कर रखी हुई नर्सरी तैयार मैं करती हूँ, तो उसी को ही मैं ग्रो करना पसंद करती हूँ। और बहुत बारी जो बहुत सारे मैंने अपने गार्डन के सीड्स हैं बहुत सारी इंडिया की स्टेट्स में पहुँचाए भी हैं, फ्री में सीड्स मैंने कई भाई बहनों को दिए हैं। तो मैं हर वक्त जैसे सीड्स नहीं देती हूँ क्योंकि हर वक्त मेरे पास होते भी नहीं हैं। जब मैं कॉन्टेस्ट वगैरह रखती हूँ तो उस टाइम तो बिना कॉन्टेस्ट के भी मैंने शुरू में बहुत सारे भाई बहनों के घर सीड्स पहुँचाए हैं। तो फिर हर किसी की फरमाइश होने लगी कि हमें भी दो, हमें भी दो, तो जो मेरे लिए करना बहुत मुश्किल था और इसलिए फिर कॉन्टेस्ट का जन्म हुआ और इस तरीके से मैंने बहुत सारे घरों में अपने इस गार्डन के सीड्स जो पहुंचाए हैं। तो चलिए ये सब बातें तो मैंने कई बारी शेयर की हुई हैं, तो एक बार फिर मैं The Lallantop Social List के चैनल के जो आशीष मिश्रा जी हैं, उनका मैं इस जुगाड़ू गार्डन के साथ एक बारी दिल से thanks करना चाहती हूँ कि इतना बड़ा चैनल और उन्होंने इस छोटे से चैनल को मेरे जो हाईलाइट किया, तो उसके लिए मैं दिल से उनका thanks करना चाहती हूँ। तो वैसे तो मैं उनके वीडियो पे उसी टाइम मैं कमेंट कर सकती थी, पर मुझे वो करना ठीक नहीं लगा। तो मैं ये सोच रही थी कि जब भी बनाऊंगी थोड़ा लेट ही बनाऊंगी, तो चलो मैं उनको, उनके लिए एक स्पेशल वीडियो बना के उनका thanks करना चाहूँगी। और आगे मैं होप करती हूँ कि फ्यूचर में भी आप सबकी मुझे इसी तरह से जो है सपोर्ट मिलती रहे। और बस यही कहना चाहूँगी मैं। और आशीष मिश्रा जी, मिर्ची ग्रो करना बहुत ही आसान है। आजकल अचारी मिर्ची आ रही है, तो उनके आप घर पर ही सीड्स तैयार कर सकते हैं, आपको ख़रीदने की ज़रूरत भी नहीं है। आप किसी भी पोट में डाल दीजिए और आराम से वो आपके ग्रो हो जाएगी। तो ऐसा नहीं है, आपने मिर्ची के बारे में बोला था। तो चलिए, ये देखिए मिर्ची तो मेरे गार्डन में अभी भी मैं तो फूलों की तरह भी इनको देखना पसंद करती हूँ। ये देखिए मिर्ची तो ऐसे छोटे छोटे पोट में भी लग जाती है, साथ में पिटूनिया के फ्लावर्स भी खिल रहे हैं। तो मैं अपने बहन भाइयों को जो इस वीडियो का लिंक दे दूँगी, अगर आप मेरी खुशी में शामिल होना चाहते हैं तो वो आप जो मेरा मे, मेरे लिए जो मेरे चैनल के बारे में बोला गया है The Lallantop Channel पे, तो तो उस वीडियो का लिंक मैं डाल दूंगी। तो उस वीडियो का लिंक जो भी मेरे बहन भाई देखना चाहते हैं या मेरे चैनल के साथ जुड़े हुए हैं, तो वो The Lallantop के उस वीडियो को ज़रूर देखें, उनके चैनल पे जाएं और उस वीडियो को ज़रूर देखें। और आप क्या कहना चाहते हैं तो मुझे ज़रूर बताएं। तो इससे जो मेरा और भी उत्साह बढ़ेगा, मुझे और ज़्यादा खुशी होगी कि मेरी खुशी में आप भी शामिल हैं। और जाते जाते इस जुगाड़ू थर्मोकोल के डिब्बे में जो पोपी गार्डन बना रखा हुआ है, तो खूब सारे बर्ड्स आए हुए हैं, तो ये खूब आ, कुछ दिनों में ये पूरा भर जाएगा। तो ये देख सकते हैं ये। तो इसी के साथ नमस्ते जी, शुक्रिया। तो चलते चलते मैं ये भी बता दूं कि आज मैंने करेला और गोमफ्रेना के सीड भी डाल दिए हैं, क्योंकि कई भाई बहन मेरे पूछना पूछते हैं कि आपका एक गार्डन ख़त्म होता नहीं कि दूसरा साथ के साथ तैयार होता है, अपनी वेजिटेबल कब ग्रो करनी है। तो आज मैंने ये काम किया है। तो चलिए अब वीडियो को मैं बंद करती हूँ।